तो अगर आपने इस वीडियो को क्लिक कर दिया है, इसका मतलब आप चाहते हैं कि आप अगला अटैम्प्ट क्लियर करें और आप ये भी मानते हैं कि शायद आपने कोई गलती करी होगी और आप देखना चाह रहे हैं कि वो गलती क्या हुई हो सकती है और उस पर आप कैसे इम्प्रूव करें। तो एक बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि वो एक कोट है ना कि the first step to solving a problem is to acknowledging that there is a problem. तो देखते हैं कि मैं आपकी हेल्प कर सकती हूँ कि नहीं कर सकती हूँ। एक भी पॉइंट जो मैं आपको बोलूँ आपको रिलेट हो सके तो मेरी वीडियो का पर्पस फुलफिल हो जाएगा। Welcome back to my channel literature and literature. तो इससे पहले मैं स्टार्ट करूँ, मैं चीज़ों को बहुत एनालाइज करती हूँ, ये आपको बता दूँ। और इसलिए एनालाइज नहीं करती हूँ कि आम, मतलब वीडियो लंबा करने के लिए, I don't want to do that, पर और वो हो जाता है, मैं वीडियोस को शॉर्ट करना चाहती हूँ पर वो अनफॉर्चुनेटली लंबे लंबे हो जाते हैं। पर इसलिए ताकि आप देख सको मेरा एनालिसिस कि मैं किस बेसिस पे किसी कंक्लूजन पे पहुँचती हूँ, ठीक है। क्योंकि मैं इंसान हूँ और मैं भी गलतियाँ करती हूँ, तो आपको वो गलती दिख जाए अगर वो मैं कर रही हूँ, ठीक है। चलो, सबसे पहले तो ये कि मैं एक बहुत बड़ा वो हूँ, बहुत ही भूलने की प्रॉब्लम है मुझे और मैं भूल जाती हूँ, तो मैंने सारे पॉइंट्स लिख लिए हैं, लेकिन मैं इनको अपने हिसाब से पहले और बाद में डील करूँगी, ठीक है। सबसे पहले मैं ये डील करना चाहती हूँ, ये six months, just because exam छः छः महीने के गैप पे होता है, इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ छः महीने एक यार्ड स्टिक हो गई एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए। देखो, बहुत सारे लोगों के लिए छः महीने सफिशेंट होंगे, बहुत सारे लोगों के लिए, पर मैं उन लोगों से बात करना चाह रही हूँ जिनके लिए शायद ये छः महीने सफिशेंट नहीं है, और इसलिए नहीं कि आपका कैलिबर कम है, ठीक है। उस उस बात पे नहीं जा रहे हैं हम कि कैलिबर किसका कितना है, और मुझे उस डिबेट में ना बात करना भी बहुत अच्छा नहीं लगता है, पर द फैक्ट that हर इंसान अलग होता है, अलग इन द सेंस उन्होंने स्कूल में कैसी पढ़ाई की, उन्होंने कॉलेज में कैसी पढ़ाई की। देखो, जो पॉपुलर नैरेटिव है, मतलब जो बोला जाता है कि you know फ़र्क नहीं पड़ता कि आपने पहले किया, कितना अच्छा परफॉर्म किया स्कूल कॉलेजेस में, आप अल्टीमेटली अच्छा कर सकते हैं। देखो, मैं उस चीज़ में पर्सनली बिलीव नहीं करती। मुझे ऐसा लगता है कर तो आप सकते हो, लेकिन जो मेहनत का लेवल है ना, वो हर जगह अलग अलग हो जाता है। जिस इंसान का ट्वेल्थ में मान लीजिए मेडिकल था, और मान लीजिए उसका मेडिकल में बहुत अच्छा स्कोर था, है ना, उस बायो बहुत अच्छी समझ आती थी, वो इंसान अब नेट दे रहा है, तो इन्वायरमेंट तो उसका अच्छा होगा, है ना, मोस्ट प्रोबेबली। और वहीं अगर एक ऐसा इंसान है जो ट्वेल्थ बेस किसी भी और सब्जेक्ट में किया है, मान लो मैथ्स में किया है, आर्ट्स में किया है, चांसेस हैं कि उस इंसान की बायो उतनी अच्छी नहीं होगी तो इन्वायरमेंट उतना अच्छा नहीं होगा अगर वो अल्टीमेटली इंग्लिश में आया है, राइट। तो देखो आपको like for somebody like me, मेरा इन्वायरमेंट स्ट्रांग है, पहले से ही स्ट्रांग है, तो मेरे को तो छः महीने के गैप में फ़र्क ही नहीं पड़ता इन्वायरमेंट पढ़ूँ नहीं पढ़ूँ, मुझे तो इन्वायरमेंट आता है। सिमिलरली मुझे मैथ्स भी आता है, फ़र्क ही नहीं पड़ता छः महीने में मैंने पढ़ा कि नहीं पढ़ा। तो इसीलिए हम अलग अलग हैं। मुझे डिस्पाइट एवरीथिंग, चलो एक फैक्टर जो मेरा ऐसा कह सकते हो कि डिसएडवांटेज में था वो ये था कि मैं अभी फ्रेश थी, फर्स्ट सेमेस्टर में थी, बहुत यंग थी फॉर द एग्ज़ाम, लेकिन अदरवाइज़ मेरे सारे फैक्टर्स पॉजिटिव में हैं। इन्वायरमेंट मुझे आता है, मेरा बैकग्राउंड है, मैथ्स मेरा हमेशा से अच्छा रहा है, मुझे इंग्लिश में मैं बहुत अच्छी थी अपने इस कॉलेज में, है ना। आप डिटेल में मेरी कहानी और मेरी कहानी तो क्या मतलब the truth about first attempt देख लेना, उसमें मैंने अपना एग्जाम्पल भी दिया है और और चीज़ें भी बताई हैं, तो वो देख लेना। कहने का मतलब ये कि कंपेयर नहीं कर सकते कि एक इंसान ने पहले अगर मेहनत नहीं की तो उसका भी उतनी ही ईजीली हो जाएगा, हो जाएगा, एग्ज़ाम तो निकल जाता है, पर मेरे हिसाब से ऐसा ज़रूर रहता है कि जिस इंसान ने पहले से मेहनत की होती है ना, स्टार्टिंग से लेकर अभी तक, उसकी ईजी हो जाती है जर्नी। मेरा थर्ड सेमेस्टर में नेट किसी मिरेकल की वजह से नहीं हुआ या इसलिए नहीं हुआ कि मैं कोई बहुत ब्रिलियंट हूँ, इसलिए हुआ क्योंकि मैं बड़े पहले से पढ़ रही हूँ। नेट के लिए नहीं, मुझे पता भी नहीं था कि मैं नेट के लिए मेरी तैयारी हो रही है, पर पढ़ रही हूँ, ग्रो कर रही हूँ, ठीक है। अब देखो दो टाइप के बच्चे हैं, ए और बी। ए जो पढ़ रहा है, कॉलेज में भी पढ़ा, स्कूल में भी पढ़ा, अभी भी पढ़ रहा है, सारे फैक्टर्स पॉजिटिव में हैं, और ये इंसान छः महीने की तैयारी करेगा, और ये इंसान जिसने कभी तैयारी नहीं की पहले ज़िंदगी में, जो कॉलेज भी बहुत सीरियसली नहीं जाता था और क्लासेस में गए भी तो ध्यान नहीं दिया, ऐसे ऐसा नहीं है कि बहुत एक्सेप्शनल बच्चे होते हैं, बहुत कम होते हैं, ऐसे काफ़ी बच्चे होते हैं, ऐसे भी काफ़ी बच्चे होते हैं। और यही बच्चा सिक्स मंथ्स तैयारी करेगा तो इसके पास काफ़ी सारे नेगेटिव्स हैं, छः महीने में इसके कर पाने के चांसेस काफ़ी कम होते हैं। और ये मैं आपको इसलिए बताना चाहती हूँ ताकि आप अपने आप को कंपेयर ना करें कि यार उसका छः महीने में हो गया, मेरा नहीं हुआ। अल्टीमेटली पेपर में नेट ने, मुझे नहीं पता अगर बोला हो तो, पर मेरे हिसाब से तो नहीं बोला ना उन्होंने कि हाँ छः महीने की तैयारी ही करनी है। आप लोग जब क्लास में भी जाते हो तो कई बार ऐसा होता होगा मास्टर्स में कि आ, कोई नॉवल पढ़ा पढ़ा रहे हैं आपको टीचर और किसी ने वो नॉवल पहले से ही पढ़ा है, चाहे वो ग्रेजुएशन में पढ़ा है चाहे आउट ऑफ इंटरेस्ट पढ़ा है, वो बच्चा उस नॉवल के टर्म्स में क्लास में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देता है, ठीक है, क्योंकि उसने पहले से ही पढ़ा है। अब एग्ज़ाम तो आप दोनों इकट्ठे लिखोगे, ठीक है, फर्स्ट टर्म का मान लो आपका एग्ज़ाम है एम का, आप इकट्ठे लिखेंगे एग्ज़ाम, चांसेस हैं कि वो इंसान बेटर करे। लेकिन एग्ज़ाम में क्या होता है कि चलो दो चार ही नॉवल पढ़ने हैं तो आप मेहनत करके उस गैप को कवर कर सकते हैं। तो किसी ने पहले किया हो नहीं किया हो उसका उतना फ़र्क नहीं पड़ता है, पर क्लास में तो दिखता है ना जब नया नया हो रहा होता है। पर विद टाइम आप उस उस गैप को कवर कर लेते हैं, क्योंकि अगर आप उससे मेहनत ज़्यादा करेंगे तो दो चार नॉवल कंप्लीट करना, कवर करना उतना मुश्किल काम नहीं है। पर जब आप नेट की बात करते हैं तो इसमें इतना सारा सिलेबस है कि जिस इंसान ने पहले थोड़ी भी तैयारी करी है, थोड़ा भी कॉलेज में ध्यान दिया है या आउट ऑफ इंटरेस्ट चीज़ें पढ़ी हैं, वो एक एडवांटेज मेरे हिसाब से होल्ड करता है। तो इरिस्पेक्टिव ऑफ आपका बैकग्राउंड क्या है, आपने कितनी पढ़ाई पहले की कितनी नहीं की, ये नहीं मैं बोलूँगी कि आपका नेट नहीं हो सकता। उससे सच में फ़र्क नहीं पड़ता कि आपने कितनी पढ़ाई पहले की और नहीं की, उससे आपका नेट क्लियर होने पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। उससे फ़र्क बस इतना पड़ेगा कि आपकी मेहनत ज़्यादा लगेगी। जिस इंसान ने तीन चार साल कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करी और फिर नेट दिया, और एक ऐसा इंसान जिसने कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ाई नहीं करी और फिर नेट दिया, दोनों की मेहनत जो बाद में लगेगी उसमें फ़र्क है। क्योंकि जिसने पहले तैयारी कर ली उसने बड़े पहले से तैयारी की, धीरे धीरे कर रहा है तो उसको उतना फील भी नहीं हो रहा, पर क्यूमुलेटिवली तो उसको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन उसने गैदर कर लिया है, राइट। तो इसीलिए वो एक एडवांटेज पे है, पर कर तो दोनों सकते हैं, ठीक है। तो ये सिक्स मंथ्स पे अपने आप को टेंशन नहीं लेनी है कि छः महीने में हमारा नहीं हुआ, ठीक है। कोई बात नहीं, टाइम लो। अगर आप आपको फैमिली से कोई इश्यूज़ नहीं है, फाइनेंशियल दिक्कतें होती हैं कुछ लोगों की, पर अगर आपके पास ऐसा कोई प्रेसिंग प्रॉब्लम नहीं है तो आप कंटिन्यू करो और तैयारी करते रहो। बस इतना सोचो। हाँ, एक चीज़ और, जैसे फॉर एग्जांपल जब मैं एग्ज़ाम लिखने जाती हूँ तो एग्ज़ामिनर को ये नहीं पता कि मैंने छः महीने तैयारी की कि एक साल तैयारी की है ना, I mean the question paper. उनको तो बस पता है कि मुझे कितना आता है, और मुझे कितना आता है वो मैंने सिर्फ छः महीने में या कॉलेज के तीन चार साल में नहीं एक्यूमुलेट किया है। मैं अगर एग्ज़ाम देने के टाइम पे इक्कीस साल की थी ना, तो मेरे बीस साल की नॉलेज वहाँ पे लगी। मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल देती हूँ, ये अनफॉर्चुनेटली मेरा दिमाग एग्ज़ाम में नहीं चला, पर ये बड़ा अच्छा पॉइंट है। तो क्या हुआ, हमारे वाले पेपर में क्वेश्चन आया था कि which of the following languages was introduced by the English in introduced by the Britishers in the universities या समथिंग, ऐसा कुछ सवाल था। इन यूनिवर्सिटीज़ में था या पता नहीं कहाँ पे था, मतलब इंट्रोड्यूस की इनमें से कौन सी लैंग्वेज। तो उसमें चार ऑप्शंस थे। तो पेपर में तो मेरा दिमाग नहीं लगा, पर जब मैंने डिस्कस किया किसी के साथ तो उन्होंने मुझे बोला कि यार अगर एग्ज़ाम में आप सोचते कि फ्रेंच और इंग्लिश आपस में आ, उनकी नहीं बनती थी, है ना? इंडिया में आपस में वो स्ट्रगल कर रहे थे। अच्छा ये फैक्ट मुझे पता था, पर पेपर में दिमाग नहीं चला। तो ऐसा मतलब मेरा पेपर में दिमाग चलना चाहिए था कि इंग्लिश फ्रेंच लैंग्वेज क्यों इंट्रोड्यूस करेंगे जब फ्रेंच और इंग्लिश आपस में आ, उनकी नहीं बनती थी इंडिया में। तो ऐसा दिमाग लगाना और इस इन्फॉर्मेशन का होना ये छः महीने या एक साल डिसाइड नहीं करता। या आपने जितने साल के आप हो एग्ज़ाम देते टाइम आपने आज तक क्या क्या किया है वो सब पे फ़र्क पड़ता है। ठीक है? मैं आपको डरा नहीं रही हूँ, एक आपको बस थोड़ा प्रैक्टिकल बता रही हूँ कि ऐसा होता है। तो इसीलिए छः महीने का यार्ड स्टिक नहीं रखना है, आपने यार्ड स्टिक रखना है कि हाँ ठीक है, जिस इंसान ने चलो चार साल पढ़ाई की, आपको वो कवर करनी है इन द पीरियड ऑफ जितना भी टाइम आपको लगे। अब किसी ने चार साल की पढ़ाई की, आप एक साल में कर सकते हैं, वेरी गुड। आप दो साल में कर सकते हैं, वेरी गुड। तीन में कर सकते हैं, वेरी गुड। अल्टीमेटली ये फ़र्क तो पड़ता नहीं है ना यार कि आपको कितने अटैम्प्ट लगे। अब आप अभी आपको लगेगा क्योंकि जब हम कॉलेज में होते हैं सब फ्रेश फ्रेश होता है, यूनिवर्सिटी में होते हैं, तब आस पास वालों को पता होता है कि हाँ इसको एक लगा, इसको दो लगे, इसको चार लगे। Five years down the line कोई नहीं पूछने वाला। Ultimately ultimately it will be कि आपका आ, नौकरी लगी कब, वो आपकी चीज़ों को फिर भी डिटर्मिन करेगी। और देखो नेट मेरा हुआ हुआ है कब से, 2021 में हुआ था, मास्टर्स में ही हो गया था, फिर एक साल मास्टर्स हुई, 2022 में मेरी मास्टर्स हुई। I don't have a job yet, okay? So even if you clear it like अगले अटैम्प्ट में, मैं और आप एक ही बराबर हैं, हमारे में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, है ना। जॉब तो अगर आता है कोई जॉब अपॉर्चुनिटी तो हम सेम टाइम पे ही लगेंगे। कहने का मतलब ये कि नेट आपका कब होता है, कितने अटैम्प्ट में होता है, इतना फ़र्क आपको नहीं पड़ना चाहिए। आसपास वाले कुछ टाइम के लिए बोलते हैं आई अंडरस्टैंड, और वो अब मतलब यार इनएविटेबल है, बोलते ही हैं, और लोग बोलेंगे ही। और ये आपके थ्रू मैं अपने लिए भी बोल रही हूँ कि लोगों को बोलना होता है। अब देखो जैसे आप ऐसा सोच रहे होंगे कि हाँ आपको इतना अटैम्प्ट लग गया या इतना लग गया, मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट में हुआ था, ठीक है। तो मतलब ऐसा सोचना चाहिए इंसान को कि वाह यार कितना कमाल का गया, कुछ भी ऐसा ही सोचेगा ना इंसान। मुझे किसी ने बोला कि आम, आ, आपका तो लॉकडाउन में था और आपके पास तो टाइम था और इसीलिए आपका हो गया फर्स्ट अटैम्प्ट में। मुझे इतना बुरा लगा ना यार, <laughs> इतना ज़्यादा बुरा। पर क्योंकि कहने को ये है यार कि ठीक है, लॉकडाउन मेरे लिए ही थोड़ी था, सभी के लिए लॉकडाउन था उस टाइम पे, सभी घर पे थे। हाँ, मैं अपने आप को उन लोगों से नहीं कंपेयर कर रही हूँ जिनकी लाइफ में प्रॉब्लम्स चल रहे थे, उन लोगों को कंपेयर कर रही हूँ जो ठीक था, मतलब जिनके मेरी तरह सिचुएशंस थे, उनका तो नहीं हुआ ना। पर चलो क्या कर सकते हैं, मतलब people will tell you and then you know somebody said to me कि you know घर पे बैठ के करना इज़ ईज़ी जब बाहर जाके आपको कोचिंग भी लेनी पड़े और हम वो भी आए, घर भी आए तो बहुत डिफ़िकल्ट होता है। मैं ये नहीं कह रही कि तब आसान होता है या अब डिफ़िकल्ट होता है, हर जगह के अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं यार। पर इट्स मोर लाइक कि ये कहने की आपको बता रही हूँ कि लोग आपको हर बात पे कुछ ना कुछ बोलेंगे। कोचिंग ली होगी तो बोलेंगे, भाई कोचिंग से हुआ, नहीं ली होगी तब कोई और बहाना ढूंढ लेंगे कि ये है। तो जो जिसने बोलना है उस पर ध्यान नहीं देना है, ठीक है? अल्टीमेटली आपको एग्ज़ाम क्लियर करना है, ठीक है? हम्म, चलो, बहुत लंबी बात कर ली मैंने इस एक टॉपिक पे। अच्छा अनलकी रहे क्या आप? देखो, ये मेरे हिसाब से ना काफ़ी सब्जेक्टिव होता है कि आपका लक क्या है और अनलकी होना क्या है। जब आ, मैंने एग्ज़ाम दिया था तो मतलब आई वॉज़ अनलकी क्योंकि मैं डर गई। अब you know वो जो डर था मैं उसे काउंट करती हूँ कि मैं उस बात में अनलकी रही हूँ, क्योंकि अगर मैं डरती नहीं, और वो डर भी कई कारणों से आया, पर अगर मैं डरती नहीं तो शायद मैंने जो मिस्टेक्स की, सिली मिस्टेक्स जो दो तीन चलो चलती हैं, मैंने आठ की थी, तो वो आठ नहीं चलती हैं। तो वो चीज़ मुझे लगता है कि हाँ यार वो गलत हो गया, ठीक है। किसी के लिए अनलकी होना ये हो सकता है कि you know उन्होंने उनके कुछ सर्कमस्टेंसेस ऐसे रहे कि वो नहीं उतनी पढ़ाई कर सके, उनके कंट्रोल में ही नहीं था, वो अनलकी होना हो सकता है। बहुत सारे एक्सटर्नल वेरिएबल्स होते हैं जो आपका लक डिटर्मिन करते हैं। आपका कंप्यूटर ढंग से नहीं चल रहा था, आपके पॉइंटर में कुछ प्रॉब्लम थी, क्योंकि ये सब चीज़ें चलो चाहे दस सेकंड के लिए हुई, पंद्रह सेकंड के लिए हुई, इतना फ़र्क नहीं पड़ा, पर मेंटली बैलेंस आपका थोड़ा सा डगमगाता है। आ, मेरी एक फ्रेंड है, वो मुझे आगे बता रही थी कि उसके साथ कंप्यूटर हॉल, सॉरी अपना जो भी एग्ज़ाम हॉल है उसमें साथ वाले कंप्यूटर पे देर वाज दिस लेडी जो जिन्हें कंप्यूटर ऑपरेट करने नहीं आ रहा था, उन्हें माउस यूज़ करने नहीं आ रहा था पेपर में। तो पता है जब आप ऐसी चीज़ें सुनते हो तो लगता है यार हम कितने ज़्यादा लकी हैं, है ना, जिन लोगों को कंप्यूटर चलाने आता है, जिन लोगों के पास एक्सेस है इन सब चीज़ों का, है ना। तो लक बहुत चीज़ों में है, पर चलो एक चीज़ ये है लक में कि एग्ज़ाम में आपका कैसा लक था, और अगर आपके मान लो जितना भी आपका कट ऑफ है उससे आप दो परसेंट अगर नीचे हैं तो अब मेरे हिसाब से आप थोड़े से अनलकी साइड पे रहे हैं। फिर भी अगर आप ज़्यादा मेहनत करेंगे तो लक भी आपकी साइड पे होएगा, और आप क्या पता अगली बार जे आर एफ कर लें। दो परसेंट का जो थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाता है तो वो चलो लक को एट्रीब्यूट कर सकते हैं, पर कोई बात नहीं, कीप स्टडिंग एंड अगली बार और अच्छा परफॉर्म करना, ठीक है।
और ये हार्ड वर्क का डेफिसिट, क्या आपको ऐसा लगता है कि आपने हार्ड वर्क में कमी की? देखो हार्ड वर्क में ना सबसे पहली चीज़ तो नंबर ऑफ़ आवर्स। मेरा ये मानना है कि एक इंसान आठ घंटे से ज़्यादा उसके लिए पढ़ना मुश्किल होता है। पढ़ना एज इन एक्टिवली आप पढ़ाई कर रहे हैं, नोट मेकिंग और अपना रिसर्चिंग, जस्ट बिकॉज आप बुक्स के सामने हैं वो पढ़ाई नहीं है। उसके अलावा अगर आप एट आवर्स पढ़ाई करते हैं then that is good for me, मतलब काफ़ी अच्छा है। आठ घंटे पढ़ना अपने आप में एक बहुत बड़ा काम है और अगर आप इतना पढ़ रहे हैं तो एटलीस्ट मैं ये बोल सकती हूँ कि आप मेहनत कर रहे हैं। आठ घंटे पढ़ना डेली है, ऐसा नहीं कि आठ घंटे आज पढ़े और फिर दो दिन नहीं, और आठ भी नहीं, अगर आप छः भी पढ़ रहे हैं ना तो भी काफ़ी है, ठीक है। बर्नआउट नहीं होना है, फिर वो आप चाहे छः पे बर्नआउट नहीं हो रहे हैं, आठ पे बर्नआउट नहीं हो रहे हैं, दस पे बर्नआउट नहीं हो रहे हैं, जितना पढ़ सकते हैं पढ़ें, बर्नआउट नहीं होना है। क्योंकि एक दिन पढ़ के दो दिन ना पढ़ना वो एक ही जैसी बात हो जाती है यार कि आप कम पढ़ रहे हैं डेली, ठीक है। और उससे फिर कंसिस्टेंसी भी नहीं आती। कंसिस्टेंसी इंपॉर्टेंट होती है चीज़ों को कनेक्ट करने में। अगर आज आपने शेक्सपियर पढ़े, आज आपने उनके कुछ वर्क्स पढ़े और फिर आप दस दिन बाद शेक्सपियर का कोई और फैक्ट पढ़ रहे हैं तो आप कनेक्ट ही नहीं कर पाओगे कि ये शेक्सपियर से कैसे कनेक्टेड है, और आप कनेक्ट नहीं कर पाओगे तो आप याद ही नहीं कर पाओगे। इसीलिए कंसिस्टेंसी इंपॉर्टेंट होती है। आप पढ़ रहे हैं, आर यू रीडिंग और you are studying, ये भी फ़र्क पड़ता है, अलग चीज़ें हैं दोनों। रीडिंग का मतलब मेरे हिसाब से आप एक नॉवल पढ़ रहे हैं तो आप रीड कर रहे हैं, अगर आप उसमें एनालिसिस कर रहे हैं कि हाँ ठीक है, कोशिश कर रहे हैं ढूंढने की कि इसमें फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव क्या है, मार्क्सिज्म कहाँ इन्वॉल्व है, साइको एनालिसिस से देखने की कोशिश कर रहे हैं, वो स्टडिंग है क्योंकि उसमें दिमाग लग रहा है आपका, आपको एक्टिवली सोचना पड़ रहा है, ठीक है, ये फ़र्क है। और एक ये चीज़ है एक्टिव रिकॉलिंग, ये मैंने एक साइड में पॉइंट बना दिया है पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार, ये प्रैक्टिस डेवलप करो, आलस मत करना। यहाँ पे बुक खोल के पढ़ना बहुत आसान है, मानो मेरी बात, मैं रह चुकी हूँ जहाँ आप हैं। बुक निकाल के पढ़ाई करना बड़ा आसान है, किताब बंद करके रिकॉल करना मुश्किल। और मैं सच बोलूँ डर लगता है अगर आपको ऐसा लगे ना कि हाँ किताब बंद करके कोशिश करो याद करने की, क्या पढ़ना, क्या याद किया था थोड़ी देर पहले, उस चीज़ से हम डरते भी हैं, इसीलिए हम वो करना नहीं चाहते। We don't want to face the reality कि हमें याद नहीं है। तो अपने आप को झूठा दिलासा देने वाली बात हो गई यार कि हमें याद हो गया अगर आप बंद करके कोशिश नहीं कर रहे याद करने की। क्योंकि पेपर में यार ओपन बुक टेस्ट होता ना तब तो आप बार बार पढ़ते ताकि आपको याद रहता कि ठीक है यहाँ पे ये है, यहाँ पे ये है, ठीक है, तब तो आप ये काम करते। पेपर में जो आपकी स्किल डिमांड कर रहे हैं वो वो रिकॉलिंग की आपको कितना याद है, ना कि आप नोटबुक देख के आपको याद आता है कि नहीं आता है। ओपन बुक में होता है ऐसा कि आपको याद होना चाहिए कौन से पेज पे क्या लिखा है, है ना, तो उससे आपको ओपन बुक टेस्ट्स में हेल्प होती है। बट क्योंकि ये एग्ज़ाम ओपन बुक नहीं है तो आपको रिकॉलिंग पे हेल्प करनी है। कोशिश करो, रिकॉल करो, रोज़ रिकॉल करो, अपने आप को इस काबिल बनाओ कि यार जो पढ़ा वो बस एकदम याद होना चाहिए दिमाग में। क्योंकि आप जितने अच्छे से याद करेंगे, अंडरस्टैंड दिस कि पेपर आते आते वो फेड अवे हो जाता है। लेकिन वो उतना कम फेड अवे होगा जितना अच्छे से आप उसको याद करेंगे। आज ऐसे याद करो कि यार चार पाँच महीने बाद भी याद रहे, ठीक है? तो please do that and okay I talk हाँ ठीक है not in the right direction कैसे पता चलेगा कि राइट डायरेक्शन क्या है? मैं ये बोल बोल के अब पता नहीं मुझे ऐसा लगता है कि आप भी बोर हो गए होंगे ये सुन सुन के। Previous year questions previous year questions previous year questions एक किसी ने तो कमेंट भी किया था कि ये सब P Y Q P Y Q बोलते रहते हैं, करना कैसे है? मैं ये समझ सकती हूँ। पर यह है कि कुछ चीज़ें ना, उनमें आपको अपनी हेल्प खुद ही करनी पड़ती है। मैं ऑनेस्टली जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखती भी हूँ ना तो मुझे कई बार लगता है कि it's very difficult to make somebody understand कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कैसे करने हैं। आपको वो कोड खुद ही क्रैक करना पड़ेगा बार बार पढ़ के। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एक बारी में समझ पाना पॉसिबल मुश्किल है, मेरे लिए मुश्किल था, मुझे तो दो तीन बार में भी समझ नहीं आए थे। पर विद टाइम आपको समझ आते हैं, जब आपको चीज़ें याद होने लगेंगी ना, आपका एक बेस बन जाएगा, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन समझ आएंगे। मेक श्योर कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे नोट्स बनाएं, ना कि अदर वे राउंड कि हाँ आप पहले अपना तैयारी कर रहे हैं, पहले आप राइटर्स पढ़ रहे हैं और उसके बाद आप चेक कर रहे हैं कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर पा रहे हैं कि नहीं। अगर तो आप कोचिंग ले रहे हो then you can do it, लेकिन अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो ना then you don't have to do it. आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अपना सोर्स ऑफ नॉलेज बनाओ, ना कि टेस्टिंग का माध्यम। वो टेस्ट भी कर सकते हैं, that's the secondary purpose according to me. पहला है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको डायरेक्शन देंगे कि आप ये पढ़ो, और कुछ समझ नहीं आता ना, हर ऑथर पे हर ऑप्शन पे नोट्स बना लो, काम ही ख़त्म, ठीक है। और एक चीज़ और, हाँ ये भी मैं बताना चाह रही थी, ऐसा नहीं होता है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखिए कोई पता नहीं out of the blue trend समझ आ जाता है। अपनी बात कर रही हूँ मैं, थोड़ा सा मैं कई बार थर्ड पर्सन में बोलना शुरू कर देती हूँ, पर मतलब ऐसा नहीं होता यार कि कोई कमाल का ही ट्रेंड याद आ रहा है और समझ में आ रहा है और बस अब आपको प्रिडिक्ट ही कर लोगे आपके यहाँ क्या आएगा एग्ज़ाम में। नहीं, एग्ज़ाम अनप्रिडिक्टेबल होता है हमेशा, वो एक एलिमेंट ऑफ सरप्राइज़ रहता है पेपर में। और आपका बस इतना फोकस होना चाहिए कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एक अकेला नोन है in this wide realm of unknown. जब आपको नहीं पता एग्जाम में क्या आना है, आप कहाँ पे अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड कहाँ बनाओगे? आप कहीं भी तो स्ट्रॉन्ग होल्ड नहीं बना सकते ना। एक ऐसी जगह पे स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाओगे जहाँ पे प्रोबेबिलिटी है सवाल के आने की, और आते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिपीट होते हैं। जो एक साल ऑप्शन में होगा अगले साल क्वेश्चन में होगा, ऐसा होता है। तो मेक श्योर कि आप वहाँ गलती ना करें। उसके बाद आपने एक्सपैंड करना है तो आप करते रहिए। होता क्या है ना कि इंसान परफेक्शन में इतना खो जाता है कि मतलब ये, और ये सिर्फ आपकी बात नहीं, मेरी भी रही है। आप चाहते हैं कि किसी तरीके आपके नोट्स परफेक्ट हों, ठीक है, और उसमें से आपका पेपर में सवाल आए। ये मैं फिर से बोल रही हूँ, और ये तो मुझे ऐसा लगता है कि अब पता नहीं कहीं मैंने कहीं से उठाया ना हो ये कोट, I hope मैं खुद ही बोल रही हूँ ये। You don't have to make perfect notes, but you have to make sure that you remember your imperfect notes perfectly. ठीक है, तो वो या, याद करने पे फोकस रखना है active recalling right direction previous year questions that's it और क्या राइट डायरेक्शन है यार? हम एग्जामिनर तो मैं हूँ नहीं, मुझे नहीं पता वो कहाँ से डालते हैं सवाल, लेकिन ये ज़रूर है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में जो चीज़ें रहती हैं, उनका इम्पैक्ट होता है अगले साल वाले क्वेश्चंस में, ठीक है? और इसमें एग्जाम्पल देती हूँ क्रोनोलॉजी का। जब इंट्रोड्यूस हुई, बहुत ईजी क्रोनोलॉजी इंट्रोड्यूस हुई थी। दूर दूर से राइटर्स उठा के देते थे। एक रोमांटिक एज से दे देंगे, दूसरा विक्टोरियन एज से दे देंगे, तीसरे कोई मान लो चौसर की एज से दे दिए। तो वहाँ पे आपको बिना सोचे ज़्यादा दिमाग लगाए आप पता लगा सकते थे क्योंकि इतने दूर थे वो वर्क्स। विद टाइम उन्होंने क्रोनोलॉजी इतनी पास पास करना शुरू कर दी है कि एक ही एज के राइटर्स दे देंगे, फिर एक ही राइटर्स के वर्क्स दे देंगे। अब मतलब they have gotten very मतलब बहुत डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस पूछना शुरू कर दिए क्रोनोलॉजी के। पर ये ओवर द ईयर्स हुआ, ऐसा नहीं हुआ कि एक ही साल में उन्होंने डिफ़िकल्ट क्रोनोलॉजी इंट्रोड्यूस कर दी। और अगर करी भी होगी तो इतनी नहीं होगी कि आपका उससे एग्ज़ाम ना होना और होना डिपेंड करने लग जाए, ठीक है? तो वो चीज़ है। और अभी डेट्स इंट्रोड्यूस हुई हैं। इस बार के पेपर में अगर आप बिना डेट्स के भी जाते तो भी चांस था कि हाँ हो जाना था एग्ज़ाम। मतलब वो ऑप्शंस इस तरीके से थे कि अगर आपको डेट उतनी नहीं भी आती है, आप बाकी ऑप्शन से राइट आंसर पे डिराइव कर सकते थे। पर क्योंकि उन्होंने इस बार डायरेक्टली डेट इंट्रोड्यूस करी है, आई हैव अ फीलिंग कि अगली बार डेट्स अच्छे से इंट्रोड्यूस होंगी और अब आएंगी, है ना? अब वो तो वक्त ही बताएगा कि आएंगी नहीं कि आएंगी, पर एक प्रिडिक्शन सी है कि हाँ हो सकता है आए, ठीक है? तो राइट डायरेक्शन आपको कौन देगा? प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। कैसे देंगे? बार बार करो उनको, आसान काम नहीं होता। ऐसा मत सोचना कि हाँ एक साल का एक दिन में आपको समझ आ जाएगा। हर चीज़ वक्त लेती है, उसको वो वक्त देना पड़ता है, ठीक है? अच्छा, अगर आपका क्लियर नहीं हुआ है, आपने सब एक और चीज़ करेंगे आप अभी मोस्टली मतलब इंसान करता ही है यार, अपने नोट्स को क्वेश्चन करता है, अपने टीचर्स को क्वेश्चन करता है कि उन्होंने सही कराया कि नहीं कराया। देखो, अगर तो आपने रिसर्च की थी और अगर लोग कहते हैं कि हाँ उन्होंने वहाँ से पढ़ के एग्ज़ाम क्लियर किया, तो होगा ना यार, होता ही होगा, क्लियर होता ही होगा उनका पढ़ाई से किया हुआ। दूसरा चीज़ आपने ये देखना है कि जो उन्होंने उन्होंने नोट्स में पढ़ाया था, इस साल का पेपर नहीं देखना जो लेटेस्ट है। देखो वो अनप्रडिक्टेबल होता है, वो किसी को नहीं पता होता। आपने ये देखना है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की लाइन पे उनके नोट्स थे या नहीं, ठीक है? आप उनके नोट्स पढ़ के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। अगर वो है तो मतलब वो मोस्टली सही डायरेक्शन में ही है, ठीक है? डोंट क्वेश्चन योर टीचर. एक बार आपको ऐसा लगता है ना, एक बार फेथ इस्टेब्लिश हो गया, उसके बाद यार इट्स लाइक कि जो उसकी कमियां हैं, टीचर की भी कमियां होती हैं, सब में होती हैं यार, इंसान ही है, उन कमियों को पूरा करने की कोशिश करो। हो सकता है आपका टीचर आपको आ, आ, क्या कहते हैं कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा समझाते हो पर कई बार फैक्ट्स में थोड़ी बहुत गलती कर देते हो। वो फैक्ट्स आप कर लो खुद ठीक ठीक है? वैसे तो ऐसा होता नहीं है कभी एक आधी कोई मिस्टेक हो जाती होगी I don't know अब डिपेंड करता है कि आप कहाँ से ले रहे हो अपना जो आपके गाइडेंस है। तो पर अगर मोस्टली लोग उनको अच्छा बोल रहे हैं तो आप उन पे फेथ कर लो, क्योंकि अगर आप इतना टाइम वेस्ट करोगे ना इस बात पे कि आप सही टीचर के पास हो या नहीं तो आपका टाइम बहुत जाएगा, बहुत एनर्जी जाएगी। इससे अच्छा है कि जो गलतियाँ हैं उनको खुद ही सॉल्व कर लो, ठीक है? और क्या आपको अपनी स्ट्रैटेजी में चेंजेस ये मैंने क्यों लिखा है यार यहाँ पॉइंट स्ट्रैटेजी में चेंजेस हाँ ऐसा हो सकता है कि आपको ऐसा लगे कि यार इस बार मैंने ये वाला सब्जेक्ट नहीं किया था और इससे पेपर में क्वेश्चन आ गए, ठीक है? ऐसा कई बार हो जाता है। जब मैंने पेपर दिया था तब उस टाइम पे इंडियन का कोई बहुत वैल्यू नहीं था पेपर के हिसाब से। पेपर में ऐसा कहते थे कि थियोरी क्रिटिसिज्म और ब्रिटिश Literature करो तो एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा। मेरे पेपर में एलिमेंट ऑफ सरप्राइज़ था, इंडियन इतने क्वेश्चन था मेरे टाइम पे इंट्रोड्यूस हुआ था, एकदम से इंडियन का नंबर इंक्रीज़ हो गया। और मेरी अच्छी किस्मत ये रही कि मैंने पूरा सिलेबस किया था, पर उसमें भी यही है ना कि इम्पोर्टेंस वाइज किया था, पहले कुछ फिर उसके बाद और कम इम्पोर्टेंट फिर और कम इम्पोर्टेंट, पर अल्टीमेटली कवर कर लिया था। अगर मैं नहीं भी कर पाती इंडियन कवर और पेपर में इंडियन आ जाता तो हो सकता है एग्ज़ाम क्लियर नहीं होता, ठीक है। पर तब इस चीज़ को ब्लेम नहीं करना पेपर में बैठ के कि यार इंडियन कर लेती तो क्या। आपने जो उन चार पाँच महीनों में किया वो आपको याद होना चाहिए। आपने अपनी बेस्ट अगर दिया है तो आप इंपॉर्टेंस वाइज ही करोगे, प्रोबेबिलिटी के हिसाब से ही करोगे, क्योंकि there is a good chance कि आप प्रोबेबिलिटी के हिसाब से करो और आपका पेपर क्लियर हो जाए, और बहुत कम चांस होता है कि प्रोबेबिलिटी के हिसाब से नहीं किया और फिर भी पेपर क्लियर हो जाए, ठीक है। वैसे मान लो मेरे टाइम पे किसी ने ऐसा किया होता कि इंडियन किया होता और बाकी शायद इतना अच्छे से नहीं किया होता, क्या पता उसका क्लियर हो जाता कि फिर वहाँ पे बहुत ज़्यादा फिर लक का जो रोल है वो बहुत बढ़ जाता है जब आप प्रोबेबिलिटी पे नहीं चलते हो। प्रोबेबिलिटी पे चलोगे तो लक का रोल उतना कम हो जाएगा, पर हाँ रोल हमेशा रहता है। और ऐसा हो सकता है कि आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बेसिस पे किया और सब कुछ उस हिसाब से किया और एकदम नोट्स प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बेसिस पे बनाए, ऐसा हो सकता है कि पेपर में सवाल वहाँ से ना आए, पेपर में कुछ भी हो सकता है। लेकिन इतना है कि अगर आपको वो पेपर फेस करना पड़ रहा है तो आपके साथ वाले को भी वही पेपर फेस करना पड़ रहा है, ये चीज़ है। और उस इंसान ने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखे होंगे। और एक चीज़ ना ये भी आती है दिमाग में, जैसे मेरे दिमाग में आती थी, तो मुझे क्या था कि ट्वेल्थ नाइट था मेरे सिलेबस में कॉलेज में, तो मैंने वो बहुत डिटेल में कर रखा था, लेकिन जो शेक्सपियर के बाकी प्लेस थे, ओथेलो, हैमलेट, ये हमें नहीं थे, तो मेरे को जेन्युइन सी बात है कि मुझे नहीं आते थे, पर मैंने ये प्लेस करे एग्ज़ाम के लिए। पर फिर भी अम, अगर मैं ये सोच के जाऊँ एग्ज़ाम में कि प्रोबेबिलिटी जो है वो हैमलेट की है ज़्यादा आने की, तो मैं सिर्फ हैमलेट करूँ और ट्वेल्थ नाइट को इग्नोर कर दूँ क्योंकि वो मेरे आ, मैंने कॉलेज में पढ़ा हुआ है।
हो सकता है मेरा सिलेक्शन हो जाए, चांस ज़्यादा है। लेकिन अगर मैं ट्वेल्थ नाइट कर जाऊँ और हैमलेट छोड़ जाऊँ तब चांस कम हो गया, क्योंकि ट्वेल्थ नाइट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हैमलेट इन टर्म्स ऑफ जो प्रीवियस क्वेश्चंस में पूछा गया है, ठीक है। और ऐसा हो सकता है कि पेपर में ट्वेल्थ नाइट से क्वेश्चन आए, ठीक है, लेकिन वहाँ पे फिर लक आ गया कि मेरे सिलेबस में था, मैंने पढ़ा है, ठीक है। पर ऐसा नहीं सोचना होता है कि हाँ कि किसी इंसान की यूनिवर्सिटी में सब कुछ ही होगा, ठीक है, ऐसा नहीं सोचना है। जस्ट मेक श्योर कि आपकी यूनिवर्सिटी में जो है आपने वो करा हो, प्लस जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो सब पढ़ते हैं वो आपने पढ़ी हुई हो। ये आपका एक मेजर गोल रहना चाहिए। एंड you should know कि प्रायोरिटाइज़ क्या करना है। एक चीज़ मैं और बोलती हूँ कि if you don't remember it's as good as that you never read it, ठीक है, क्योंकि पेपर में तो it's not about reading, it's about recalling. आप रिकॉल कर पा रहे हैं कि नहीं। इसीलिए मैं ये बोलती हूँ चांस ज़्यादा है अगर आप सिर्फ तीन चार चीज़ें करके जाओ एग्ज़ाम के लिए, तीन चार टॉपिक, लेकिन आपको वो याद हो पेपर में, रादर देन कि आप दस टॉपिक करके जाओ और आपको याद पेपर में कुछ नहीं है, ठीक है। क्योंकि वो होता है आपका जैसे जैसे पूल एक्सपैंड करेगा ना नॉलेज का, उतना मुश्किल हो जाएगा आपको चीज़ याद करने का। मैं आपको, मैंने शायद पहले भी एग्जाम्पल दिया है, हमारे सर थे, उन्होंने हमें बड़े पहले बोला था, ये बहुत पुरानी बात है ये। उन्होंने बोला था कि अगर आप एक सिक्का जो है वो आप बाल्टी में रखोगे ना, बाल्टी में फेंकोगे एक सिक्का, ये बाल्टी है, सिक्का बाल्टी में फेंकोगे ना, और यही सिक्का आप एक तालाब में फेंकोगे, इस बाल्टी में से ढूंढना आसान है, ठीक है, और इस तालाब में खो जाओगे, ढूंढ नहीं पाओगे। यही है पेपर का कि आप जितना ज़्यादा पढ़ोगे ना उतना आपको पेपर में याद कर पाना, रिकॉल कर पाना मुश्किल है। हमारी दिमाग की एक कैपेसिटी है, उसको रिस्पेक्ट करो, उसको समझो कि उसकी क्या कैपेसिटी है और वो कितना याद रख सकता है। Don't try go for everything, पहले रिमेंबर, मेमोराइज, जितना याद होता है उतना याद करके जाओ। इधर नहीं कि हाँ ये भी याद कर लिया, वो भी याद कर लिया और पेपर से पहले भूल गए, वो नहीं। वो करोगे तो मतलब फिर चांस कम है। ये नहीं है कि चांस नहीं, चांस हमेशा होता है और लक कोई चीज़ होती है, पर ये है कि जितनी भी स्ट्रैटेजीज मैं बताती रहती हूँ कि हाँ ये करो वो करो, ये सब प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे होते हैं कि आपकी प्रोबेबिलिटी इंक्रीज़ हो जाए एग्जाम में पास होने की। गारंटी तो यार कुछ नहीं है, गारंटी लाइफ की नहीं है, तो ये तो एग्ज़ाम है, है ना। तो मेक श्योर कि you know, you remember. ये चीज़ मैं बहुत ज़्यादा बोलती हूँ, you have to memorise. You know लोग कहते हैं कि you know अब इंडियन से भी क्वेश्चंस आने लग गए, यहाँ से भी आने लग गए, मैं क्या क्या पढ़ूँ क्या छोड़ूँ। आप सब कुछ पढ़ लो, याद होता है तो सब कुछ याद कर लो, कर लो ना यार। देखो अगर तो आप सब कुछ याद कर सकते हो फिर तो कमाल ही हो गया ना, फिर तो आप पेपर क्लियर कर जाओगे, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। पेपर में होता पता है क्या है, फ्रैंकेस्टीन, यार ये लिखी तो थी किसी ने, किसने लिखी थी, वॉज इट मेरी शैली और वॉज इट पीबी शैली। चलो ये तो यार याद रहता है वैसे फ्रैंकेस्टीन, पर फिर भी ये एग्ज़ाम में ये नहीं होना चाहिए यार कि आपने पेपर में क्वेश्चन देखा, आपको लगा यार ये मैंने पढ़ा था पर मुझे अब याद नहीं आ रहा। नहीं, क्यों याद नहीं आ रहा? उसको याद करो ना, चाहे कम करके जाओ पर वो आपको याद होना चाहिए कि पेपर में you have to tick the right option. फिर उसके पीछे कितनी मेहनत इन्वॉल्व है दैट डजेंट मैटर, ठीक है। हो सकता है किसी बंदे ने सिर्फ ब्रिटिश, सिर्फ ब्रिटिश करके गया हो, मान लो पूरा पेपर ही ब्रिटिश का आ गया, अब वो वहाँ पे लकी हो गया, ठीक है, पर उसको अगर वो याद है तो वो काम कर जाएगा। मान लो किसी ने ब्रिटिश भी किया था, थियोरी भी की थी, क्रिटिसिज्म भी किया था और पेपर में सारे क्वेश्चन ब्रिटिश से ही आ गए, ठीक है, लेकिन उसको याद कम है क्योंकि उसका रिसोर्स पूल, उसका जो नॉलेज पूल है वो ज़्यादा है। तो आपको लगता है कि उसका परफॉर्मेंस उस बंदे से बेटर होगा जिसने सिर्फ ब्रिटिश किया और पेपर में सिर्फ ब्रिटिश आया है? I hope मैं अपना पॉइंट क्लियर कर पा रही हूँ आपको। Ultimately it is about how much you remember. और इसीलिए मैं ये कहती हूँ, अगर कभी मैं ये कहती हूँ ना, जैसे मैं अभी लेक्चर्स पढ़ा रही हूँ जो अभी इतना ऑब्वियसली मतलब I don't think इतना कोई देख रहा है उनको, बट जैसे उसमें भी मैं बोलती हूँ ना कि आ, ये छोड़ दो या ये तो कहाँ ही आएगा एग्ज़ाम में टाइप्स, वो मेरे उसके ऊपर है कि हाँ ये तो कहाँ ही आएगा, राइट, क्योंकि प्रोबेबिलिटी कम है, पर मतलब मैं सोचती हूँ कि यार छोड़ देते हैं इसको, पर आ कुछ भी सकता है एग्ज़ाम में, anything can come in the exam, आपको वहाँ पे वो टैकल करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आ गया तो फिर हैंडल करो, पर वो ऐसा है कि अभी छोड़ दो क्योंकि कितना करोगे याद, आप सारा कुछ याद कर लो and then you can come to the facts जो कोई बोले कि मतलब इम्पोर्टेंट नहीं है, फिर आओ उन फैक्ट्स पे। और अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, अनइम्पॉर्टेंट फैक्ट्स पे आने का टाइम ही नहीं लगता क्योंकि इम्पॉर्टेंट याद नहीं हो रहे होते हैं, क्योंकि दिन रात भी याद करो फिर भी भूल जाते हैं कि क्या था, बार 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 रिपीटेड। अब आपको बार बार तो रिवाइज़ करना पड़ेगा, ह्यूमन माइंड है, ठीक है, आप रिवाइज़ नहीं करेंगे तो याद नहीं रहेगा। अब आपको एक चालीस पेज की चीज़ याद करना आसान है या चार सौ पेज की, ठीक है। और आपने वो चीज़ सुनी होगी कि eighty percent of the paper comes from twenty percent of the syllabus. Literal नहीं है पर इसका मतलब समझो कि ज़्यादातर पेपर कुछ कॉन्सेंट्रेटेड चीज़ों से आता है, कुछ टॉपिक्स से आता है जिन पे आपको फोकस करना होता है, उनको याद करो। ऐसा नहीं होना कि जिस बीस परसेंट को आप इसको आप दाव पे लगा दो for eighty percent of the syllabus, जिसमें से उतने सवाल आएंगे भी नहीं, आएंगे आएंगे यहाँ से सवाल, पर आप इनको तो याद करो, जब ये याद हो जाएगा तब यहाँ जाना ना। इतना याद करने में ही बहुत मतलब मतलब आपको रियलाइज़ हो जाएगा कि मेहनत क्या होती है। इतना ज़्यादा तो सिलेबस है यार, आप उस सिलेबस में से पहले वो चीज़ें याद करो जो इंपॉर्टेंट है, फिर टाइम बच गया तो आपको जो याद करना है वो आप याद करो, बट मेक श्योर कि आप जो एग्ज़ाम में करने जा, आप एग्ज़ाम में वहाँ पे रिकॉल करोगे, एग्ज़ाम में आपको याद आना चाहिए कि आपने क्या पढ़ा था। वो जितना कम होगा उतना बेटर होगा।
ठीक है? और जब आपको याद होता जाएगा ना, उसके बाद आप एक्सपैंड करते जाओ, but make sure whatever you read you remember. अब ये पॉइंट मैं पता नहीं कितनी बार बोल चुकी हूँ और इस बार तो इस वीडियो में तो पता नहीं कितनी ही बार बोला है, पर चलो ठीक है, I hope I make a point and you understand. ठीक है, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, शायद उतनी इंपॉर्टेंट नहीं होंगी स्ट्रेटजाइजिंग में, मेरे लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में स्ट्रेस होता है, आठ क्वेश्चन सिली मिस्टेक्स करके आई थी मैं, ये मैं आज तक दुख है मुझे इस बात का। चलो क्या कर सकते हैं। तो आठ क्वेश्चंस गलत करे स्ट्रेस की वजह से। जब मैं एग्ज़ाम हॉल में गई थी ना, चलो मैंने तो थोड़ा पता नहीं क्या ही किया, क्यों ही सोचा मैंने ऐसा, पर वहाँ पे एक जैसे एंट्री कर रहे थे ना, तो वहाँ पे हम वहाँ पे फॉर्म चेक कर रहे थे, हमारी आईडी चेक कर रहे थे, और वो आपसे कुछ सवाल भी पूछ रहे थे कि आपका क्या नाम है, ऐसे ऐसे करके। मेरी ना आवाज़ नहीं निकल रही थी, मतलब मैं इतनी डरी हुई थी एग्ज़ाम से पहले कि मेरी आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। तो किसी तरीके मैं बैठी एग्ज़ाम में, मेरे हाथ थोड़े से हल्के स्लाइटली शिवरिश थे, और जब तक पेपर नहीं शुरू हो गया, फिर पेपर में भी पंद्रह मिनट स्टार्टिंग में तो पता नहीं मैं क्या ही कर रही थी। डी आई था, टू को थ्री पढ़ रही हूँ, थ्री को एट पढ़ रही हूँ, सिक्स, हर कुछ कर रही थी मैं, हर कुछ, मतलब एक्सट्रीम केस ऑफ स्ट्रेस था मेरा तो। तो ऐसा है कि स्ट्रेस चीज़ें बहुत बिगाड़ता है, और ये मैं सीख चुकी हूँ अब। स्ट्रेस चीज़ें बहुत बिगाड़ता है और स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए, ना एग्ज़ाम से पहले ना एग्ज़ाम के टाइम पे। पहले भी लोगे तो बर्न आउट हो जाओगे और थक जाओगे, पढ़ने का दिल नहीं करेगा, क्योंकि एक स्ट्रेस एसोसिएट कर दिया आपने पढ़ाई के साथ। स्ट्रेस नहीं लेना है, ठीक है। स्लीप साइकिल को ऐसे बनाओ कि आप उस टाइम पे सो नहीं रहे होने चाहिए जिस जिस टाइम पे एग्ज़ाम होता है। अब क्योंकि हमारा दो शिफ्ट्स में था तो मुझे कोई भी टाइमिंग मिल सकती थी, या तो सुबह वाली या शाम वाली। तो मेरा क्या था, मैं दिन को सोती थी, कुछ पता नहीं क्या टाइम पे सोती थी, मैं सोती होती थी किसी टाइम पे। पर जब मुझे पता चला कि एग्ज़ाम दो शिफ्ट्स में है तो I decided कि मैं उस टाइम पे नहीं सोऊँगी जिस टाइम पे दिन को सोती हूँ, क्योंकि दिमाग एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि आपकी बॉडी की एक साइकिल होती है, आप उससे जैसे ट्रेन करोगे वो ट्रेन हो जाएगी। तो मैं सुबह भी जगी होती थी एग्ज़ाम वाला जो टाइम होता था, और शाम को भी, ताकि मेरा दिमाग ही इस तरह से काम करे कि ये टाइम पे मैं बहुत एक्टिव हूँ, मेरा दिमाग काफ़ी चले। और ये सब ना मैटर करता है, बहुत बहुत माइक, बहुत ही छोटे लेवल पे पर करता है। क्योंकि एक बार मैंने ऐसा एग्ज़ाम भी दिया है जहाँ पे मेरी स्लीप साइकिल एकदम ख़राब हो चुकी थी, मैं रात को चार बजे सोती थी और दिन को बारह एक बजे उठती थी, और वो एग्ज़ाम था नौ बजे, जिसके लिए मैं उठ के घर से निकल गई थी सात बजे। मुझे नौ से बारह मेरे साथ, मतलब मैंने पेपर में क्या किया था मुझे खुद ही नहीं पता था, मेरे दिमाग ही नहीं चल रहा था पेपर में। दैट डे I realised कि मैंने कितना बड़ा ब्लंडर किया है और ये कभी नहीं होगा फिर एग्ज़ाम में, आज के बाद मैं नहीं करूँगी इस गलती को, और मैं नहीं करती हूँ अब। तो फिर वही है ना कि गलतियों से सीखना चाहिए, तो ये चीज़ भी एक ध्यान रखना स्लीप साइकिल का।
और ठीक है, मैंने बहुत बात कर ली है इस वीडियो में और और मुझे कुछ समझाने के लिए आ नहीं रहा है कि और क्या हो सकता है। एक चीज़ और कि अगर आपको ऐसा भी लगता है ना कि आप थोड़ा सा ही कमी है आपको कट ऑफ से, आप मेहनत करना मत छोड़ना, कीप स्टडिंग, क्योंकि आपको नहीं पता क्या एलिमेंट ऑफ सरप्राइज़ आपके पेपर में आ जाएगा और फिर क्या हो सकता है पेपर में, है ना। तो वो है ना कि आप जितना ज़्यादा हार्डवर्क करेंगे लक आपका उतना सपोर्ट करेगा, क्योंकि आप जितना ज़्यादा चीज़ों को मेहनत, मतलब ये बोला जाता है और ये मुझे समझाने नहीं आ रहा है, पर ये मतलब है I think कि लक भी उनको सपोर्ट करता है जो मेहनत करते हैं। तो मेहनत करते रहिए और हार मत मानना, क्योंकि फिर कई बार ऐसा होता है ना, आपने वो वाला वीडियो भी देखा होगा, एक वीडियो भी ऑनलाइन होता है कि यहाँ पे था जो आपका अल्टीमेट चीज़ थी जो आपको चाहिए थी, आपको दिख नहीं रहा था बस कि यहाँ पे है एक बॉक्स, मतलब जो भी है ये ऊपर है मान लो और आप अंडरग्राउंड है, चल रहे हो चल रहे हो, कोई यहाँ आके छोड़ रहा है, कोई यहाँ आके छोड़ रहा है, कोई यहाँ आके छोड़ रहा है, क्या पता आप यहाँ ही पहुँच गए हो, थोड़ा सा ही आगे हो, है ना। तो हार मत मानना। और किसी ने मुझे ये बात बोली थी कि जो आपने मेहनत की होती है ना वो कभी बेकार नहीं जाती है, कभी ना कभी काम आ जाती है। और ये चीज़ को मुझे ऐसा लगता है कि हाँ शायद होगा। तो यही सोच के एज एन इंडिविजुअल ग्रो करते जाइए। आपने जो तैयारी की है वो आपको कभी ना कभी हेल्प करेगी, आपकी जो मेहनत है वो ऐसे बेकार नहीं जाएगी। और नहीं तो आप स्ट्रगल करना सीखेंगे, गिर के उठना आसान काम नहीं होता। बार बार जब जब कोई रिज़ल्ट नहीं आता ना, वो परसिवरेंस जो होती है ये एक रेयर क्वालिटी है मेरे हिसाब से, you know, to keep going despite the fact कि आप फेलियर देख रहे हैं। लोग फर्स्ट अटैम्प्ट को बहुत ग्लोरीफाई करते हैं, पर मेरे हिसाब से जो बंदा जिसने तीन चार अटैम्प्ट लिखे हैं ना यार, मैं उसकी मेंटल स्ट्रेंथ को मतलब मैं बहुत I look up to that. और मैं चाहती हूँ कि मुझमें ऐसा ग्रिट हो कि इंसान खड़ा हो गिर के, क्योंकि ये तो एक एग्ज़ाम है यार, life is like that when you have to get up and because life में तो तैयारी भी नहीं होती ना। ये भी मैंने कहीं पढ़ा था कि लाइफ में आपको क्वेश्चन पेपर और आपको सिलेबस कुछ डिफाइंड नहीं होता, out of syllabus question paper आते हैं और वो भी आपको सॉल्व करने पड़ते हैं। तो कई बार आप फेल होते हैं, कई बार आप पास हो जाते हैं, फेल होते हैं तो फिर से ट्राई करते हैं। लाइफ भी तो ऐसे ही चलती है ना, तो उसमें भी बहुत हेल्प होगी आपको लाइफ में इन जनरल। तो अभी के लिए मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म करती हूँ। आपको जो भी बोलना होगा, अभी तक तो वैसे मुझे लगता नहीं है बहुत कम लोग देख रहे होंगे अभी तक तो, पर अगर आप देख रहे हैं तो मुझे प्लीज़ बताना कमेंट सेक्शन में। मुझे पता है कि कमेंट सेक्शन में लिखने में थोड़ी हेजिटेशन रहती है, बहुत लोगों को रहती है, मैं खुद उनमें से हूँ और तो मैं क्या बताऊँ, तो वो भी मैं समझती हूँ, पर फिर भी अगर आप लिखोगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा और मुझे लगेगा कि हाँ मैं किसी से बात कर रही हूँ और मैं किसी को किसी को तो समझा पा रही हूँ। मुझे नहीं पता कि इस वीडियो में मैंने कितना अच्छा आपको रिलेटेबल स्टफ़ बोला है और कितना नहीं बोला है, कितना मैं समझा पाई हूँ, कितना नहीं समझा पाई हूँ। पर जो भी है नेगेटिव पॉजिटिव फीडबैक आप प्लीज़ मुझे देना, मुझे भी इम्प्रूव होने में हेल्प होती है और मैं ग्रो करने में बहुत बिलीव करती हूँ। Thank you so much for watching. Bye bye, take care and please comment.